बालों की लंबाई नहीं बढ़ रही है, बाल रूखे सूखे हैं, बहुत ज़्यादा टूटते हैं, चोटी बहुत पतली होती है। दोस्तों, अगर ये सारी समस्याएं आपके साथ हैं तो आप बिल्कुल हमारी इस वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए। एक बार आप हमारी इस वीडियो को देख लेंगे तो आपकी बालों की सारी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। इस रेमेडी को हमने बहुत ही सरल तरीके से बनाया है। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है दोस्तों, और ये जो हमारे घर में चीज़ें मौजूद होती हैं वही चीज़ें हैं, इसी से हम इस रेमेडी को बनाने वाले हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है GYAN SARITA रोचक जानकारी चैनल पर। मैं हूं आपकी दोस्त अंजू, और चलिए हम रेमेडी शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सरसों का तेल आप ले लीजिए। आपके बालों के लिए सरसों का तेल बहुत अच्छा होता है, और सरसों के तेल से जब ये हमारी रेमेडी बनकर तैयार होती है तो बहुत ही ताकतवर हो जाती है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक खरबट्टा लेंगे और उसी में मेथी दाने डालकर हम बहुत अच्छे से कूट लेंगे। हमने यहाँ पर एक चम्मच मेथी दाना लिया है और एक चम्मच कलौंजी ली है। एक कटोरी भरकर हमने सरसों का तेल लिया है। तो इस तरह से हमें कूटना है मेथी दाना। वैसे हमारा बिल्कुल भी नहीं टूटेगा, लेकिन हाँ ये थोड़ा सा पिचक जाएगा, जिससे कि इसके अंदर का जो भी पोषक तत्व है वो हमें अच्छे से मिल सकेगा। तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा कूट रहे हैं और इसको हम सरसों के तेल में बनाएंगे। दोस्तों, सरसों के तेल में vitamin E, vitamin B complex, protein, antioxidant और ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं जो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसलिए अगर आपको सरसों का तेल सूट होता है तो आप सरसों का तेल ही अपने बालों में लगाइए। अगर घर का, आपके घर में घर का पेराया हुआ सरसों का तेल है तो ये बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़बरदस्त होगा आपके लिए। तो इसको हम कूटेंगे मेथी को। और जो हमारे पास कलौंजी है, कलौंजी हमने एक चम्मच ली है। कलौंजी भी आपके किचन में रहती है। कलौंजी भी एक प्रकार का मसाला है जो कि हम खाने में डालते हैं तो उसका स्वाद बढ़ता है। तो वही वाली कलौंजी हमने ले ली है और इसको भी हम इसी के साथ में डालकर कूट लेंगे ताकि ये भी थोड़ा-थोड़ा सा फूट जाए और इसके अंदर की जो गुडनेस है वो हमें मिल सके। तो बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा ही हमें कूटना है। आप चाहें तो मिक्सी जार में डाल करके भी इसको महीन-महीन बना सकते हैं। और इस तरह से आप बनाएंगे तो ये आपकी जो रेमेडी होगी बहुत ही ताकतवर होगी। इससे आपके बाल बहुत ही जानदार हो जाएंगे। मेथी दाने में भी प्रोटीन पाया जाता है, निकोटेनिक एसिड बालों के अंदर पोषण देता है, बालों की जड़ों में पहुंचकर आपके बालों को मजबूत करता है। कलौंजी भी इसी तरह से हमारे बालों को झड़ने से रोकती है और हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत अच्छा करती है। तो यहाँ पर हमने मेथी दाना और कलौंजी को थोड़ा-थोड़ा सा कूट कर इसको तैयार कर लिया है। अब हम गैस पर एक बर्तन रखेंगे। आप चाहें तो स्टील का बर्तन, लोहे का बर्तन, किसी भी धातु का बर्तन आप यहाँ पर ले सकते हैं। और जब ये आपका बर्तन गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे मेथी दाना और कलौंजी। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखना है दोस्तों, बहुत ही धीमी आंच पे हमें इन मसालों को पकाना है, मेथी और कलौंजी को पकाना है, यानी कि हमें जलाना नहीं है। बिल्कुल धीरे धीरे से हम इसको गरम बर्तन पर डालेंगे और बराबर इसको हम चलाते जाएंगे।
जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पर नारियल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल आपके बालों के लिए दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है। तो मेरी सलाह तो यही है कि आप जब भी इस रेमेडी को बनाएं तो सरसों के तेल में ही बनाएं, क्योंकि सरसों के तेल में बहुत अच्छे अच्छे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे बालों को मजबूत करते हैं, बालों को बढ़ाते हैं, बालों को घना भी करते हैं। तो इसलिए आप सरसों के तेल में अगर इस रेमेडी को बनाएंगे तो ये बहुत अच्छा काम करेगी। और तेल डालकर हम इसको लगातार धीरे-धीरे से चलाते जाएंगे। तो ये जब धीरे-धीरे पकेगा तभी इसकी गुडनेस आपको तेल में मिलेगी और ये बहुत ही बढ़िया सा परफेक्ट तेल बनकर तैयार होगा। आप सभी लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा दोस्तों। और यहाँ पर हमने 25 से 30 करी पत्तियाँ डाल दी हैं, इसी में ताज़ी पत्तियाँ हैं ये। तो करी पत्ती आप इसमें ज़रूर डालिए क्योंकि करी पत्ती आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। और करी पत्ती लगाने से जब आप करी पत्ती का इस्तेमाल करते हैं या करी पत्ती वाला तेल लगाते हैं तो आपके सिर से डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि करी पत्ते में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो स्कैल्प से डैंड्रफ को दूर करने में बहुत मदद करते हैं। और इसी में हमने डाल दिया है कटा हुआ प्याज। हमने एक प्याज लिया था और उसके हमने छोटे-छोटे से टुकड़े बना लिए थे और इसको भी हम इस तेल में डाल देंगे। बहुत धीरे-धीरे से ही हम इसको पकाते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है दोस्तों, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर ही हमें इस तेल को बनाना है, क्योंकि इस तेल को अगर आप तेज़ आंच में पकाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपकी जल जाएंगी और आपका तेल अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इसलिए तेल को जलाना नहीं है, ना तो किसी भी सामग्री को आपको जलाना है। बस धीरे-धीरे से आपको पकाते रहना है ताकि करी पत्ते के अंदर का, प्याज के अंदर का और मेथी कलौंजी का जितना भी गुडनेस है वो सारा आपके तेल में आ जाए। तो इसलिए धीरे-धीरे से ही आपको इसे पकाना है, क्योंकि सरसों का तेल भी अगर जल जाएगा तो उतना दमदार नहीं रहेगा। इस तेल के इस्तेमाल से आपके दो मुँहे बालों की समस्या भी समाप्त होती है, बाल बहुत मजबूत होते हैं और बालों की तो लंबाई इतनी बढ़ेगी दोस्तों कि आप यकीन नहीं मानेंगे। तो इस तेल को जब आप लगाएंगे ना तो आपको एक हफ्ते में ही इसका रिज़ल्ट दिखाई देगा और आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतनी तेज़ी से हमारे बाल किस कैसे बढ़ रहे हैं। इसके अलावा भी मैंने बालों को बढ़ाने की कई रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर की है दोस्तों। अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी है तो देख लेना, क्योंकि ये रेमेडी होती हैं तो अगर आप सारे ट्राई करिएगा, जो आपको अच्छा लगे, जिससे आपको रिज़ल्ट मिले, आप वही वाली रेमेडी पकड़ लेना और उसी का इस्तेमाल करना दोस्तों। इससे आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी जितनी भी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके और आप सभी हमारी वीडियो को सबसे पहले देख सकें दोस्तों, तो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर देना। तो ये हमारा तेल बस बनने ही वाला है। देख सकते हैं कि ये सारी सामग्री जितनी भी हमने डाली थी बस पकने ही वाली है, क्योंकि ये पत्तियाँ भी पूरी तरह से सूख चुकी हैं। जो हमने प्याज डाला था वो भी पूरी तरह से ब्लैक हो चुका है और ये सारा जो ब्लैक हुआ है तो धीमी आंच पे ही हमने इसको ब्लैक किया है, हमने कोई तेज़ आंच नहीं की है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमने गैस को रखा था और धीरे-धीरे ही इसको पकाया है। इसको पकाने में लगभग 40 मिनट हमको लगा था। वीडियो हमने बहुत कट की है ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। लॉन्ग वीडियो देखकर आप लोग वीडियो को छोड़ देते हैं, तो इसलिए हमने वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया है। लेकिन इसको पकाने में हमें लगभग 30 से 40 मिनट लगे हैं। धीरे-धीरे ही इस तेल को जब आप बनाएंगे तभी इसका असर आपको दिखेगा। जल्दीबाजी में अगर आप इस तेल को बनाएंगे तो आपको कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो ये हमारा तेल ठंडा हो चुका है, हमने गैस को बंद कर दिया था। जब ये चीज़ें काली दिखाई देने लगे तो आपको गैस को बंद कर देना है। बातों बातों में मैं बताना ही भूल गई आपको। और अब हम इस तेल को छानेंगे, तो आप इस तेल को कपड़े से छानिएगा, छन्नी से आप मत छानिएगा। छन्नी से जब आप इस तेल को छानेंगे तो इसमें थोड़ा सा मोटा मोटा सा भी गिर जाता है ब्लैक ब्लैक, तो हमें बिल्कुल महीन लेना है इस कपड़ा और उसी से छानेंगे। तो ये हमारा रेमेडी का कपड़ा है, जो भी चीज़ें हम बनाते हैं तो इसी कपड़े से छानते हैं दोस्तों। तो थोड़ा सा ये दाग धब्बे इसमें लगे हुए हैं, बल्कि ये साफ़ सुथरा कपड़ा है हमारा। अब हम सारा एक कटोरी में, जिस कटोरी से हमने तेल रखा था उसी कटोरी में हम पूरा तेल छान देंगे। जितना भी मटेरियल है हमारे पास जला हुआ वो सारा इसी कपड़े में निकाल देंगे। निकालने के बाद हम इसको खूब अच्छे से निचोड़ देंगे। आप चाहें तो इसको पीस करके भी इस तेल को छान सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर इसको पीसा नहीं है, हम कपड़े से छान कर अच्छे से निचोड़ लेंगे और ये तेल हमारा सब निकल आएगा। तो इस तरह से कुछ आपको भी निचोड़ कर ही इस तेल को निकाल लेना है, ताकि जितना भी तेल आपके इस मटेरियल में बचा है वो सारा आपको मिल सके। दोस्तों इस तेल को आप रात में सोते समय लगाइए, रात भर अपने बालों में लगा रहने दीजिए और सुबह आप Shampoo से Wash कर लीजिए, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। Thank you.